Jagat News 24 में आपका स्वागत है। पुलिस ने कुलगाम में दो ड्रग तस्करों को गिरफ्तार किया है। प्रतिबंधित पदार्थ किए बरामद। 22 अगस्त समाज से नशीले पदार्थों के खतरे को खत्म करने के अपने प्रयासों को जारी रखते हुए कुलगाम पुलिस ने दो ड्रग तस्करों को गिरफ्तार किया है और उनके कब्जे से प्रतिबंधित पदार्थ बरामद किए हैं। डीएसपी मुख्यालय कुलगाम श्री गुलाम मोहम्मद भट्ट जेकेपीएस की देखरेख में कुलगाम थाने के अधिकारियों ने बालसो क्रॉसिंग पर स्थापित चौकी पर बैग लेकर जा रहे दो संदिग्ध व्यक्तियों को रोका। उनकी पहचान तारीगाम निवासी मोहम्मद एहसान भट्ट पुत्र सब्जार अहमद भट्ट और खान मोह तिवारी मोहम्मद अफजल लोन पुत्र आदिल आह लोन के रूप में हुई है। जांच के दौरान अधिकारियों ने उनके पास से 20 किलो पोस्ता भूसा, 6 ग्राम ब्राउन शुगर और एक डिजिटल वजनी पैमाना बरामद किया है। उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है और एक पुलिस स्टेशन में स्थानांतरित कर दिया गया है, जहां वे हिरासत में हैं। तदनुसार मामले में प्राथमिक नंबर एक सौ पंचानवे ऑब्लिक दो हज़ार इक्कीस कानून की संबंधित धाराओं के तहत पुलिस स्टेशन कुलगाम में पंजीकृत है और मामले की आगे की जांच शुरू कर दी गई है। समुदाय के सदस्यों के अनुरोध कि वे अपने पड़ोस में ड्रग तस्करों के संबंध में किसी भी जानकारी के साथ आगे आएं। नशीली दवाओं की तस्करी में संलिप्त पाए जाने वाले व्यक्तियों पर कानून के अनुसार कार्यवाही की जाएगी। नशीली दवाओं के तस्करों के खिलाफ हमारी लगातार कार्रवाई से सामुदायिक स्वास्थ्यों को आश्वस्त होना चाहिए कि हम अपने समाज को नशीली दवाओं के खतरे से मुक्त रखने के लिए प्रयास कर रहे हैं। Bureau report, Jagat news 24, Kulgam.